पिंजौर और कालका सहित गांवों से हजारों कांग्रेसी वर्कर पंचकूला में रोष प्रदर्शन में भाग लेने मंगलवार को जाएंगे। कालका हलके से कांग्रेसी विधायक प्रदीप चौधरी ने सोमवार की शाम को पिंजौर और कालका के कांग्रेसी वर्करों और पदाधिकारियों को 5 अक्टूबर के दिन सुबह को 11 बजे पंचकूला के सेक्टर सतारह अठारह चौक में रोष प्रदर्शन करने के लिए अधिक से अधिक संख्या में पहुंचने की अपील की है। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि उत्तर प्रदेश के लखीमपुर में शांतिपूर्ण तरीके से बहिष्कार करने जा रहे किसानों पर केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे तथा भाजपा के कुछ पदाधिकारियों ने निहत्थे किसानों पर गाड़ी चढ़ा दी, जिससे किसानों की मौके पर मौत हो गई। इस घटना के बाद कांग्रेस कमेटी की महासचिव प्रियंका वाड्रा व अन्य कांग्रेस जनों किसानों से मिलने जा रहे थे तो यूपी पुलिस ने उनके साथ भी हाथापाई और दुर्व्यवहार किया और उन्हें जबरदस्ती गिरफ्तार कर लिया गया, जिसे लेकर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्षा कुमारी शैलजा के निर्देशानुसार मंगलवार को पंचकूला में रोष प्रदर्शन आयोजित किया जाएगा, जिसमें अधिक से अधिक संख्या में कालका पिंजौर के कांग्रेसी वर्करों को पहुंचने की अपील की गई है।